नमस्कार दोस्तों क्या हाल चाल है स्वागत है आप सभीगा लर्न एंफर पे जहां पर टीचर सापको दे लो और दिमाग दोनों से पढ़ाते हैं और आज केंच उलेक्टर खोंयंस से पहले एक बाभा पताना चाहूंगा एक्चुल्ली इस लेक्चर को मैंने जब रिकॉर्ड कर दिया तो मैंने इसमें सी कुछ सब्सक्राइब जैसे की बात हुए थी कि लेक्टर सेंद के सारे फॉर्मुले आप याद रखियेगा अगर आपको फॉर्मुले याद नहीं हुए कि जो हमारा सेकेंड चैपटर है सोलूशन हमारा थर्ड चैपटर है न्युमेरिकल बेज़ चैपटर है मतलब अगर यह एक्जाम में क्योंकि आप एग्जाइक ब्ल्यू प्रिंट्स तो मारे पास नहीं होते हैं लेकिन अगर यह जैसे कि मैं अगर अपने एक कोशन एक नंबर का आता था और एक कोशन तीन नंबर का अब जो तीन नंबर का कोशन आता था वह हमेशां नुमेरिकल होता था सेम गोज़ फौर एलेक्ट्रोकेमस्ट्री यह शायद जहां पर मुझे याल आ रहा है चार यह पान नंबर का होता था और इसमें एक कोशन न techniques殿मेरा से जादा लेक्शर हो सकता है पूरा देखते हैं आपको कितना समझ में आता है हमारा कितना फ्लो बनता है लेकिन आज आप कहे सकते हैं कि हमारा जो लेक्चर है वह डेडीकेटेड हैं रिच्ट के ऊपर निवेरे कघुशन थे कि हमने जो लास्ट क्लास में Gibbs free energy और equilibrium constant के उपार कुछ formula खटे किये थे उसके उपर चलिए done है तो सबसे पहला सवाल हमारे पास NCRT के सारे screen shots है सवाल है पहला है represent the cell in the which of the following reaction is taking place यानि आपको सबसे पहले तो cell को represent करना है सबसे पहला काम है cell को represent करना है in the form of equation तो represent the cell अब पहले आपको cell को represent करना है तो मैंने बताए था इदर oxidation बीच में salt bridge और इदर आपको reduction लिखनी होती है तो oxidation किसकी हो रही आप देखी सकते है magnesium जो है वह oxidize हो रहा है तो mg से mg प्लस टू फिर बीच में आता है salt bridge और फिर आ जाएगा हमारे पास AG प्लस से AG टू नहीं लिखते हैं जब हम cell representation कर रहे होते हैं तो टू नहीं लिखते हैं तो यह हमारे पास cell representation हो गई अब उसके बाद हम लोगों को e cell निकालना है अब planning क्या है temperature mentioned नहीं है तो मैंने पताया था जब mention ना हो तो temperature आप क्या लेंगे 298 Kelvin तो add temperature 298 Kelvin e cell जो हमारे पास हो जाएगा वो हो जाएगा e not cell minus 0.059 अपॉन में n log product के ions यह equation I hope आपको अब तक याद हो गई हो product के ions जो की है mg plus 2 upon में reactant के ions जो की हमारे पास है ag plus और इसकी power हमारे पास आजाएगी तो क्योंकि ag के आगे 2 लिखावा है चलिए अब e not cell आपको given है question के अंदर which is 3.17 अच्छा ज़रूरी नहीं है हर एक question में e not cell आपको given हूं जैसे exercise के चार सवाल है मतलब एक सवाल के चार पार्ट है चारों में e not cell given नहीं है तो फिर आप क्या करेंगे e not cathode minus e not anode से पहले e not cell निकाल लेंगे अभी फिलाल इंटेक्स और एक्जामफल के लगबख हर कोशन में शायद e not cell तो given ही है तो वाला टाइम आपका बच जागा लेकिन exercise में ऐसा वहीं सवाल है जिसमें पहले आपको e not cell निकाल लागा जो कि हम सीख चुके ए not cathode minus e not anode और उसके बाद पिर आपको इसकी आप वैली पूट करनी होगी तो जीरो पॉइंट जीरो फाइव नाइन अब कितने एलेक्ट्रॉन आएं गए हैं तो आसरे एजी ने दो दो एलेक्ट्रॉन लिये हैं और मैगनिशम ने दो एलेक्ट्रॉन दी हैं तो टू मोल चार याने कि 10 के पार minus 4 और इसका में क्या कर देना square क्योंकि आगे पावर 2 है तो यहां पर हमारे पास जो e cell है वो बिसीकल लिए आ जाएगा 3.17 एक सेकेंड 3.17 माइनस 0.059 अब यहां पर आप इसको कैसे solve कर सकते हैं log इसको आप 1.3 लिख सकते हैं आप 1.3 लिख सकते हैं. और इंटक में 10 की पार जा सकता है यह माइनस हमारे पास क्या? माइनस क्या हो चुका यह 4 था तो उस हिसाब से हो गया माइनस 8 ऊपर जाएगा तो यह क्या हो जाएगा 10 की पार 8 बागी calculation देख लेनाब और यह है 10 की पार माइनस 8 ऊपर जाएगा 10 की पार plus 8 हो जाएगा एक 0 वांसे ले र Ind wisdom अब log की value I hope आप सबको देखनी आती है अभी हम उस पर time नहीं बेश्ट करेंगे क्योंकि 11th अरे 11th class कैसे निकाल दी अगर log देखना नहीं आता है तो comment section पर पता दीजेगा अगर जादा messages आए जादा comments आए तो हम log के उपर एक lecture देदेंगे जहां पर log एंटी log देखना कैसे सिखाते हैं आपको पता दिया जाएगा लेकिन अगर जादातर comments आए तो हम बात करेंगे दो चार आए तो फिर फिर क्या करेंगे फिर किसी class में एक आद question में समझा देंगे लेकिन मुझे ऐसा लगता है कि जातर बच्चों को log आता ही होगा बाकि लास्ट ये कोविट रहा है कुछ भी हो सकता है इस पूरे को solve कर लेंगे यह तो हमारे पास log 1.3 आ जाएगा इसको थोड़ा सा कर मैं आपको आइडिया दे दू अभी फिलाल लॉट टेबल है नहीं मेरे पास लेकिन फिलाल अगर मैं आपको आइडिया दे दू तो आप इसको लॉग यह तो हमारे पास हो इन्टो में यह भी तो चल रहा है एक तो इधर उधर बड़ा भागना पड़ता यार इसमें इजी नूट 5 ठ 0.2 अब इसको मैं क्या लेक सकता हूं लॉग 1.3 और यहां पर आपको शाहिद पता हो कि यह क्या हो जाता है यह लैसे लॉग 10 की अंसर हमारे पास आजाएगा समझ गें तो मतलब अगर हम क्यालकुलेशन वाले पार्ट को भी छोड़े तो हमारी वेल्यू हम लोगों ने पुट करी सबसे पहली बात तो यह धियान रखना है कि टेंपरेचर गिवन नहीं था टेंपरेचर गिवन ने तो हमने 298 ले लिया और भी ठीक है यह हमारे पास कोशन जो है वह बने जगा के लिए छोड़ दिया था तो आगे बढ़ते हैं कहारे हैं कैलकुलेशन दे रखे आपको एक्विलिब्रियम निकालना है आपको इनॉट जो है वह गिवन है 0.46 अगें मैं दुबारा बोल रहा हूं जरूरी नहीं है कि एसे कोशन में आपको इनॉट सेल गिवन आए नहीं आएगा तो क्या करोगे आंसर है फिर आप इनॉट कैथोड माइनस इनॉट एनॉट चलो नॉलेज के लिए पता दो रिवीजन के लिए पता दो इस पूरी रियक्शन में एनॉट कौन है कैथोड कोन है जल्दी बताओ क कौन एनॉट है कौन कैथोड़ा देखें याद है कि नहीं आप लोगों को ओके चालिए वेरी गूड आप लोगों ने आंसर दे दिये हैं नहीं दियें तो सोचने का समची तो वीडियो पॉस करके आंसर दे दो बड़ आंसर है सिल्वर कि आप देख सकतों रिदक्शन हो र आप लुग तो याद करेंगे लास्ट लेक्शे का फॉर्मला व क्कौन कर रहा हुं आइन आपां में टू नाइठ के सी यह फार्मूला होता है अच्छा अगेरट टेमपरेचर तो हो ऑगेर In अगेरट नाइन टी एट केलिवें पर बात हो रही है क्यों कि जब तक तक टेमपरेच्र Province नहीं है तब तक हम क्या लेंगा 298 300 400 जो गिवन है फिर तो फिर वो गिवन ही है तो यह नॉट से हमार पास 0.46 है एन कितना है कितने एलेक्ट्रोन आया और गए तो आसरे दो 0.059 log केसी हमें यहां से निकालना है तो उदा चला जाएगा तो 0.46 था तो यह 0.96 आजाएगा नाइन टू आजाएगा सौरी 0.92 आगया नहीं और डिवाइड़ेड़ बाइ 0.059 इस इकवास टू लॉग क्या आजाएगा हमार पास केसी अब अगर आपको यहां से केसी याने कि एक्विलिब्रियम कंस्टेन्स निकालना है तो लॉड़ उदर जाके क्या हो जाता है एंटी लॉग तो यहां से वार पास एंटी लॉग ऑफ दिस हो जाएगा विच इस सम्थिंग तो कहने का मतलब यह बच्चो कि हमारे पास एक्विलिब्रियम कॉंस्टेंट की वेल्व यहां से आ जाएगी ओकिया बच्चो दने बच्चो मतलब अगेन चल्कुलेशन छोड़ो आप आप न्युमेरिकल देखो क्या है एन की वेल्व डाल दी इनौट की वेल्व डाल दी मैं दुबारा बोल रहा हूं लॉग एंटी ल लेकिन फिर भी अगर बच्चे ऐसा कह देते हैं तो हम तो अपने आफ्लाइन में क्या करते हैं उनको वीडियो भेज देते हैं मैं उनको कुछ वीडियो भेज देता हूं जहां पर मैंने ही लॉग एंटी लॉग पढ़ाया हुग है बड़ आपके यहां पर ऐसा होगा ने यार कोई दिक्कत नहीं है आगे बढ़ें चालो डन है अब आगे बात करते हैं कि कहरें दा स्टैंडर्ड इलेक्ट्रोड पोटेंशल फॉर डैनियल से लिस आपको याद है यह हमारा पहला सेल था तो इनॉट सेल इसके लिए आपको वन पॉइंट वन वोल्ट देरा का रियाक्शन के लिए अब प्लान करेंगे पहले बात तो रियाक्शन में डेल्टा जी नॉट का फॉर्मला अगर आपको यादो तो माइनस एन एफ इनॉट सेल जो है वो होता है अब यहाँ पे डेल्टा जी नॉट अगर मुझे निकालना है तो माइनस एन कितने एलेक्ट् और जेंक ने दो मॉल दिया तो टू हो गया एफ याने की फराड़े तो नाइन सेक्स नाइन सेक्स फाइब डबल जीरो और इनॉट सेल हमारे पास कितना है वन पॉइंट वन इस पूरे को सॉल्फ किया माइनस में अंसर आजाएगा जूल पर मॉल ठीक है जी माइनस साइन क जल्दी बताओ माइनस साइन क्या शो करता है माइनस साइन यह शो करता है कि जो प्रोसेस है वह स्पॉन्टेनियस है जब भी गिप्स फ्रेनरजी माइनस में आती है तो थर्मोडरेमिक्स का लॉग कहता है कि जो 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 प्रोसेस होगा वह स्पॉन्टेनियस होगा पहली बात दूसरी बात अगर मैं ऐसे नॉलेज के लिए पूछूं क्योंकि यार बच्चों को बार-बार इसमें कन्फूजन बहुत रहती है कि और यह तो हम पढ़ भी चुके इस वाले में नोड के थोड कौन है क्योंकि मैं आपको पता है क्यों बार-बार बोल रहा हूं जरूरी यह कोशन में हमारा सिलवर जो है वह जो सिलवर की Ensuite अबहुँन हो रहा है और कौपर की रोट और यहां पर यह तों पढ़ मैं चूके और और copper की क्या हो रही है reduction तो इस प्रकार से हमारे पास anode और cathode जो है वो पताते हैं और आपको पता ही है बस मैं आपको revise करवा रहा हूँ reason being क्योंकि आप भूलना गए हो और इसके ओपर question आ सकते हैं इनौट सेल जरूरी नहीं है आपको given आए चालो अगले सवाल पर आते हैं calculate the EMF of the cell जिसमें यह reaction चल रही है EMF निकानने से हमारे कहने का मतलब आपको क्या निकानना है आपको E cell निकानना है standard EMF नहीं बोला है standard तो शायद given ही है हाँ standard तो given ही है आपको E not cell given ही है which is 1.05 वोल्ट आपको E not cell 1.05 वोल्ट गिवन है और आपको reaction भी गिवन है अब reaction से पहले हम लोग नौस्ट एकोशन मनाएंगे नौस्ट एकोशन क्या कहते है भई E cell is equals to E not cell minus 0.059 upon में N log product के ions product में कौन बैठा हुआ है निकल reaction balanced है कि नहीं है देख लेना upon में reactant के ions जो की है silver reaction balanced है और उसकी power क्या जाएगी silver की 2 silver की power 2 क्यों आएगी because silver के आगे 2 लिखा हुआ है ठीक है ना भाईच कोशियोमेट्रिक ओफिशन उपर आते हैं अब इनौट सेल कितना है मार पास one point zero five minus zero point zero five अच्छा अगेन temperature कितना इस पूरे कोशन में तो आंसरा temperature तो मेंशन नहीं है temperature मेंशन नहीं है तो 298 Kelvin शायद आपको याद हो मैं आपसे बात भी कर चुका हूं कि NCRT में एक भी सवाल नहीं है जहां पर नर्ष्ट को इक्वेशन या इसकी उपर नर्ष्ट इक्वेशन गिप्स फिन एनर्जी NCRT में नहीं है जहां पर कितना है बच्चो टू और लॉग अब पताइए निकल की concentration हमारे पास कितनी है निकल की concentration है 0.16 और उसकी पावर क्या लेंगे कुछ नहीं अपॉन में सिल्वर की concentration कितनी है एक दो तीन याने की टू इंटू में टैन की पार माइनस त्री और इसकी पावर क्या ले हम लोग टू समझे क्या हुआ सिल्वर की पावर हमने टू क्यों लिपकॉस सिल्वर के आगे तू लिखा वह यह मत भूलना आब common sense लगाओ आप पहली बात तो कभी कब बच्चा reaction को देखता ही नहीं कि बैलेंस ठेक ही नहीं अब अगर reaction मिल जाएगा आपको और क्या मिलेगा चलिए अब अगर हम इसको सॉल्फ करें यह सेल को तो आगा हमारे पास इन होट सेल विच इस वन पॉइंट जिरो फाइव नाइन अपॉन में टू लॉग यह आ गया इसको मैं लिख सकता हूं चाहूं तो वन पॉइंट सिक्स और आप क्योंकि आपको पता होगा शायद लॉग जीरो से मताब अगर वन से चोटे जाओ तो माइनस में आते हैं और फिर उनमें पंगे हैं उनको देखने में डिफिकल्टी होती हैं तो इसलिए हमेशा मैं लॉग को वन से बड़े में कनवर्ट करता हूं कि उसको लॉग टेबल से लॉट और में अब यहां पर हां गया वन पॉइंट 05-059 अपन में टो लॉग अब यहां पे मेस को अगर डिवाइड कर दो ईस को मैं मैं ऐसा करता हूं 16 लिग देता हूं 16 इंटि में की पार माइनस वन और इसको मैं लग देता हूँ 4 इंटू में 10 की पार माइनस 6 ऐसा सही रहेगा तो 4 को अगर मैं 16 से डिवाइड कर देता हूँ तो आफसर आ जाता है 4 ठीक है जी तो यहाँ पर मेरे पास क्या बचता है E cell is equals to यहाँ गया मेरे पास 1.05 माइनस 0.059 अपॉन में 22 क्यों भई क्योंकि नीचे एंटू था लॉग यह आ जाएगा 4 और 10 की पार आ जाएगा उपर 5 सही कह रहा हूँ तो यह आ जाएगा लॉग 4 इंटू में 10 की पार 5 अब इसको हम लोग कैसे सॉल्फ कर सकते हैं 1.05 तो मही रहा 0.059 अपॉन में 2 इसको मैं लिख सकता हूँ लॉग 4 प्लस लॉग 10 की पार 5 ऐसे भी तो लिख सकते हैं लॉग 4 प्लस लॉग 10 की पार 5 तो यह आ गया 1.05 माइनस 0.059 अपॉन में 2 और फिर आ गया हमारे पास लॉग 4 की वैल्यू डाल सकते हैं आप यह लॉग 4 लॉग 4 कितना होता है बच्चो लॉग 4 होता है 0.6021 लॉग 4 होता है 0.6021 एक आध वैल्यू याद कर लेते हैं और य इतना वोल्ट हमारे पास आंसर जो है वह आ जाएगा कहने का मतलब यह है कि आपको इस पूरे चैप्टर में एक कोशन ऐसा नहीं मिलेगा जो मुश्किल है डिफिकल्ट है सारे कोशन बहुत असान है बस कैलकॉलेशन में बच्चा टकता है अब बहुत बार ऐसा होता है बा किट को सॉल्फ करना है उसके बाद माइनस बोर्ड मास में सबसे लाश्ट में आता है यानि कि सब्ट्राक्शन आपको सबसे लाश्ट में करनी होती है ना कि सबसे शुरू में तो यह बात बस आप ध्यान रखिएगा चीक है बच्चो तो दैट इस दी पॉइंट आप यह सब चीजे एकदम एंड में करेंगे यानि इस पूरे को पहले सॉल्फ करेंगे फिर माइनस वन पॉइंट जिरो फाइफ करेंगे पहले उससे पहले इसको छेड़ेंगे भी नहीं तो फिर LCM लेंगे कि भीया पहले टू वाला LCM वाला पंगा करेंगे अब आप कहोगे सर इ बच्चे यहां पर अक्सर गलती करते हैं ओके बच्चो ड़न है बच्चो चालिए ऐसा करते हैं यह हमारे पास सवाल है और इस सवाल को एक बारी आप अगर ट्राइग करें ट्राइग करोगे क्या गिब्स फ्रेनर्ज और एक्विलिब्रियम कॉंस्टन दोनों के उपर है और शायदि आखरी सवाल भी है तो मेरे साफ से ट्राइग करो इसको ठीक है लो जल्दी से करना इमानदारी की बात है कहा गया इमानदारी की बात है चलो टाइम दे दिया मैंने आप लोगों को एक मिनट बहुत है क्या एक मिनट दे दिया चलो माइक आफ करेता हूं डिस्टर्बंस नाओ एक मिनट दे दिया झालो झालो करें दो झालो झालो ही थार झालो बहुत कला दो तब का झालो हाँ जी आई होप हो गया है चीक है कर लिया है सॉल्फ बहुत इजी कोशन है ज्यादा मुश्किल तो नहीं है ठीक है नहीं हुआ है तो इसका मतलब है है आपने भी पिछला लेक्टर ढंक से नहीं देखा है आपको फॉर्मले याद नहीं है आपने भी फॉर्मले भी अगर याद हो गए रटे मार लें तो कंसेप्ट ही नहीं पता किसकी वैल्यू क्या पूट करने है क्या नहीं गिवन लिखा होगा सबसे पहली बात तो आपको इनौट सेल जो है वह भी गिवन है कितना गिवन है 0.236 वोल्ट गिवन है आपको रियाक्शन भी गिवन है कैलकुलियर ती स्टैंडर्ड गिब्स प्रेनरजी एंड एक्विलिब्रियम कॉंस्टंट ऑफ दी सेल रियाक्शन अब इस कोशन के अंदर जादा तर या मैं कहू अगर तो ऑन लाइन में बिच्छे पढ़ाते हैं उनकी भी बार पता हूँ तो बच्चे क्या करते हैं बहूत बार गलते हैं यहाँ पे एंगे निदिक जए इन की जागा पर एंगिदेगा शे नहीं आएगा देखो त्रीएंट्व में टू प्लस इक्स यहां पे हैं प्लस से जीरो जाने का मतलब दो बढ़ना होता तो दो बढ़ेंग होए जिसकी वैसे जो एन की वेली होगी वह टू ही रहेगी अब आप ये भी गलत मैसेज मत लगे लेंगे हर कॉशन में क्योंकि अभी तक सारे कोशन में उन की वेलू टू आ रही है तो ऐसा नहीं है हर कोशन में लेकिन आप यह बात ध्यान रखो यार कि जो एन है वह इस वाले कोश्चन में प्लस 6 या 6 नहीं रहेगा वह प्लस 6 से प्लस 4 जा रहा है तो दो ही तो कम हुआ तो एन की वेल्यू में यहां पर ज्यादा तर बच्चे जो है इसल इस इक वस्टू इन ओट सेल माइन जीरो पॉंट जीरो पॉंट जीरो फाइव नाइन अपॉन में एन लोग अब अगर हमें हमें equilibrium constant निकालना और Gibbs free energy निकालनी है तो हम यह क्यों करना है यह तो हमें काम यह नहीं करना है हना सॉरी हमें हमें equilibrium constant निकालना है ना अब अगर हमें equilibrium कुछ कि reaction equilibrium में है तो E not cell is equals to क्योंकि 0.059 अपन में लॉक के सी क्योंकि equilibrium है तो सीधा और temperature भी 298 है तो E not cell हमारे पास है 0.2360.059 अपन में हमारे पास टू है ना की 6 है हो सकता है बहुत बचों ने 6 लिया आप बोले ना बोलें वह अलग बात है लेकिन हो सकता है बहुत ने लिया हो और लॉग यहां पर क्या जाएगा के सी यह चला जाएगा इतना मल्टिप्ला हो जाएगा 0.236 इंटु में टू अपन में 0.059 और यहां पर क्या जाएगा मारे पास लॉग के सी तो यहां इनरजी अच्छा इनरजी कौन से निकलेगी अकल लगाओ स्टैंडर्ड यह तो निकलेगी स्टैंडर्ड क्यों निकलेगी विकॉज आपके पास इनौट सेल है आपके पास इसल निकाल सकते हैं विकॉज आपके पास यहां पर आपके पास एक यह ऑप्षन बचता है और वह ऑप्षन है कि आप इनॉट सेल निकालोगे अच्छा पूशन में स्टैंडर्ड गेपस अगर नहीं भी बोला तो भी हमें स्टैंडर्ड यह निकालना आप्षन नहीं नहीं हमारे पास हाना तो डेल्टा जी नौट इस स्टैंडर्ड माइनस एन एफ इनॉट सेल हमारे पास फॉर्मला आ जाएगा एन की वेल्यों दो हो गई एफ होगा 965 00 और इनौट सेल हमारे पास कितना आ जाता है इनौट सेल आता है 0.236 0.236 और इस पूरे को सॉल्फ करेंगे तो माइनस में जूल पर मूल हमारे पास आं आंसर आ जाएगा माइनस में जूल पर मूल हमारे पास आंसर जो है वो आ जाएगा दर है तो इस तरीके से यह जो काम है यह जो लेक्चर है वो चलता है अब आगे कि अगर हम लोग बात करें तो इस चेप्टर में हमारे पास एक बहुत नया फेस सा शुरू होता है वो नया phase हमारे पास क्या है बच्चों वो नया phase है conductance conductivity अब अब आप सब chemistry के बच्चें 12 के तो अबबसी बात है आपके पास physics भी होगी यह क्या सवाल है सब के पास ही होगी अब अगर आप सब के पास physics है तो ध्यान वो देने वाली बात है कि हमने यह थर्ड चप्टर में भी हाल ही में किया भी हुआ है यानि conductance, conductivity, resistance, resistivity यह हमने हाल ही में अभी एक चप्टर में किया है जिसका नाम है current electricity तो यहाँ पे मैं उसको बहुत short में समझाओंगा अगर आपको लगे कि नहीं यह तो मेरे को नहीं आता है तो आप physics का current electricity वाला मेरा लेक्चर या किसी का भी लेक्चर उससे कोई फरख नहीं पड़ता आप जाके देख सकते हैं जहां पे हमने इनको तो अगर अभी हाल ही में समझाया ही है तो फिर बहुत जादा explain करने में time waste वाली बात है तो यहां यहां पर मैं आपको पतायता हूं हमारा जो प्लान रहेगा बस अब हम यहां पर बात एक सेल के लिए करने वाले हैं क्योंकि हम यह chemistry में पढ़ रहे हैं लेकिन भावनाएं वही है यानि कि कंड़क्टेंस कि रेजिस्टेंस कि कंड़क्टिविटी रेजिस्टिविटी यह सारी चीजे आपने physics में पड़ी हुई है बस इन्हें हम दुबारा से आप कह सकते हैं रिवाइस करेंगे ठीक है ना क्या आपको याद है r is equals to rho l by a होता था यह formula हमने physics में derive किया हुआ है यहाँ पर derive नहीं करना है लेकिन आपको पढ़ना है r होता है resistance, rho होता है resistivity, l होता है हमारे पास length of the conductor होता था यहाँ पर length of the cell होगा और a area of cross section of the conductor होता यहाँ पर a जो है वो area of cell होगा बस और कुछ नहीं है बागे सब वही है आप याद करेंगे conductance, conductance क्या होता तर बचोक होता है one upon resistance, conductance क्या होता है one upon resistance यादए और conductance की SI unit हो जाते है और पता ही होगा है यह हम Physics में Allis 25 ही हो जाती है, ohm j जिसको move भी कहते हैं जिसको साइमन भी कहते है, हाँ पता ही होगा यह हम physics में discuss कर चुके हैं फिर ऐसे आता है हमार पास conductivity conductivity आता है one upon resistivity conductivity आता है one upon resistivity conductivity is equal to one upon resistivity अच्छा कंड़क्टेंस को सिंबल की form में हम लोग G से दिखाते हैं which is one by R chemistry की बात कर रहा हूं और conductivity को हम लोग के से दिखाने वाले विच इस वन अपॉन रो इसकी SI unit क्या होगी बता हो भई अगर आपको याद हो तो रजिस्टिविटी की SI unit होती है ओम मीटर physics में बात कर चुके तो इसकी क्या हो जाएगे बता हो ओम इनवर्स मीटर इनवर्स या फिर मो मीटर इनवर्स या फिर साइमन मीटर इनवर्स बात देखिए सारी अब फिजिक्स में हम लोग ओम इनवर्स जादा इस्तमाल करते हैं आप सब जानते हैं लेकिन केमिस्ट्री में हम लोग कारण मुझे मेरे पास नहीं है हम साइमन काफी जगा इस्तमाल करेंगे यह जातर जगा पर साइमन इस्तमाल होगा कारण मेरे पास नहीं है ऐसे उनकी मर्जी है लेकिन फिजिक्स में हम ओम इन्वर्स इस्तमाल करते हैं यहां पर ओम इन्वर्स यहां पर ओम इन्वर्स मिटर इन्वर्स लेकिन ठीक है हम केम पर मैंने कुछ भी नया नहीं करा है अगर आपको इस बोड़ पर कुछ भी समझ में प्रॉब्लम हुई है तो आप जाके करन्ट एलेक्टिसिटी का थमनेल पर लिखा होगा लिख सकूंँ वन अपॉन रो क्या है काट्टिविटी और वन अपॉन आर क्या है कंड़क्टेंस इंटो में एल बाए है अब जल्दी से एक बात सोचके पताओ कि अब हम जो फॉर्मुल की निमेरिकल इस चैप्टर में आएंगे लेकिन जल्दी से एक बात सोच के पताओ कि यह जो एल और ए है यह जो एल बाई ए है यह क्या है यह जो एल बाई ए है यह क्या है आप मुझे पताओ कि हम एक सेल के लिए अगर पढ़ाई करना है यह एक सेल आपके घर में पढ़ा हुआ तो इस सेल की जो लंबाई है और इस सेल का जो एरिया of cross section यह वो है ना सेल के लंबाई है एल और एरिया अब आप मुझे बताईए क्या एल और एक सेल के लिए यह constant रहेंगे क्या एल बाई एक सेल के लिए यह constant रहेंगे एक सेल अगर मैंने बना के पैक कर दिया तो उसके लिए length by area उसके लिए एल बाई ए क्या यह constant रहेंगा यह change होगा जल्दी बताओं एक सेल को मैंने बनाया बना के पैक कर दिया तो उसका एल और यह constant रहेंगा तो इसका एल और उसका ए तो constant रहेगा ना तो अगर एल और एक कॉंस्टेंट रहेगा तो के इज इक होज टू जी आप सेल कॉंस्टेंट को ncrt जी स्टार से दिखाती यानि जी के ओपर स्टार पता नहीं और सिंबल खताम हो गय थे क्या हो गया था लेकिन जो भी है शलो अप जी स्टार से दिखाती ए तो आर पर पस के इस इकोस्ट टू जी और यहां पर आजाएगा जी स्टार चालो अब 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 और सवाल बहुत प्यारा सवाल है प्लीज इसकां से देना है सेल कॉंस्टेंट की ऐसा यूनिट क्या होगी जल दीज़ा बता दो बहुत प्यारा सवाल बुच्छा मैंने की मीटर स्कूर एक मीटर से मीटर कैंसल हो गया तो आंसर आगया मीटर इनवर्स यानि जो सेल कॉंस्टेंट है उसकी यूनिट क्या होगी बच्चों मीटर इनवर्स सेल कॉंस्टेंट की एस आई यूनिट हो जाएगी मीटर इनवर्स डन है तो यह यानि कि मैं अगर यहां से यह आपको याद करने हैं एक ऐसा भी कोशनने में जिसमें यह सारे फॉर्मिल लग जाएंगा आगे आने वाले भी ठीक है तो conductivity समझ में क्या है conductivity मतलब ही कि वन अपॉन रजिस्टिविटी और कंड़क्टेंस वन अपॉन रजिस्टेंस रजिस्टेंस क्यों था रुकावट कितने रुकावट पैदा हो रही है करन्ट फ्लोवने में तो conductivity क्या हो जाएगा अगेन मैंने फिस्टेंस में समझाया हुआ है दे इस विद विच्ट दा करन्ट फ्लोव वन अपॉन अगर रुकावट है तो वन अपॉन रजिस्टेंस तो इजीनेस हो गया ना कितना असानी से करन्ट फ्लोव रहा है ऐसी रजिस्टिविटी वाले खेल के साथ उल्टा हो जाता है दन है चलिए अब अगर हम लोग बात करें तो यहां पर हमारे पास एक टॉपिक आता जिसको हम बोलते हैं मोलर कंडुक्टिविटी अब मोलर फॉर्मूले चार फॉर्मूले हैं तो जो हमारा अगला लेक्शोर आएगा एक्रोकेमिस्ट्री का मेरे बात लेकिन परतियाक है उसमें हमारा जो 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 न्युमेरिकल के दोफेस्ट हैं पहला फेस्ट हमारे पास नज्यु मेरिकल की हैं जहां से 90 पर संड या darty परषिन न जहां से निमेरिकल आने के चांसे हैं तो लेकिन 80 प्रतीशत नूश्ते हैं और 20 प्रतीशत जहां से हैं लेकिन ध्यान रखिएगा 20 प्रतीशते बहुत बड़ी क्लास में करेंगे और अगली क्लास में आ लगता हमारा अगला लेक्टर में चप्टर खतम हो जाएगा नहीं तो एक लेक्टर और दे देंगे वो देख लेंगे लेकिन यह चप्टर बहुत जल्द खतम होने वाला है और इसके बाद वापस से और्गैनिक पर आना है या नहीं आना है वह आप मुझे पता दीजिए कमेंट सेक्शन पर ठीक मतबा कमेंट सेक्शन में बता देना कि क्या हम एलकॉहल फिनोल पर आजाएं या केमेकल करनेटिक्स शुरू करें मैंने अपने आफ लाइन में तो वैसे दो बैचीज आए यह में लोगों ने ये लिकवाल फिनॉल करा दिया और एक में कैमीकल करनेटिक्स आप लोग पतान झाल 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 झाल